हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 6 और 7 गणित विषय की workbook 2023-24 के कार्यपत्रक 55 को हल करना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक 55 में हम भिन्नों की पहचान करना और फिर भिन्नों की तुलना करना सीखेंगे। क्या सीखेंगे बच्चों? भिन्नों की पहचान करना और बच्चों उनकी तुलना करना हम सीखेंगे। देखो बच्चों, पहला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित भिन्नों में से उचित और विषम भिन्नों को छांट कर अलग-अलग लिखिए। बच्चों में इसमें से उचित भिन्न कौन सी है और विषम भिन्न कौन सी है, इनको बच्चों अलग-अलग करके लिखना है। बच्चों देखो, उचित भिन्न का मतलब क्या होता है? तो बच्चों उचित भिन्न का जो मतलब है वो होता है बच्चों अंश छोटा और हर बड़ा। उचित भिन्न का मतलब क्या होता है बच्चों? अंश छोटा और हर बड़ा, यानी ऐसी भिन्न जिसका अंश छोटा हो और हर कैसा हो, बड़ा हो, उसे बच्चों कहते हैं उचित भिन्न। क्या कहते हैं? उचित भिन्न। दूसरी बात है बच्चों, वो है आपकी विषम भिन्न। विषम भिन्न का मतलब है बच्चों इसका उल्टा, यानी बच्चों अंश बड़ा हो जाएगा और हर क्या हो जाएगा, छोटा। तो अंश बड़ा और हर छोटा। तो ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि उचित भिन्न का मतलब होता है बच्चों ऐसे भिन्न जिसका अंश छोटा हो और हर क्या हो, बड़ा। और बच्चों विषम या अनुचित भिन्न का मतलब होता है ऐसे भिन्न जिसका अंश बड़ा हो और हर क्या हो, छोटा। बच्चों ऊपर वाली संख्या क्या कहलाती है? ये ऊपर वाली संख्या बच्चों अंश कहलाती है और नीचे वाली संख्या हर कहलाती है। ऊपर वाली संख्या अंश और नीचे वाली संख्या बच्चों हर कहलाती है। तो ये आपको ध्यान रखना है। देखो बच्चों, उचित भिन्न कौन कौन सी है और विषम भिन्न कौन कौन सी है। तो बच्चों उचित भिन्न है, एक तो है तीन बटा चार, दूसरी है बच्चों ग्यारह बटा पंद्रह, तीसरी है बच्चों आठ बटा ग्यारह, चौथी है बच्चों ग्यारह बटा ग्यारह, पांचवी है बच्चों आठ बटा दस और अगली है बारह बटा उन्नीस। बच्चों इन सभी भिन्नों को अगर आप ध्यान से देखोगे तो इनका जो अंश है वो छोटा है और हर क्या है बच्चों, बड़ा है। तो वही हमें यहाँ पर अब उचित भिन्न के आगे लिख देना है कि कौन सी उचित है और कौन सी विषम है। तो बच्चों उचित भिन्न है पहली तीन बटा चार। कितनी है बच्चों? तीन बटा चार, क्योंकि अंश छोटा है और हर बच्चों क्या है, हर आपका बड़ा है। अगला है बच्चों ग्यारह बट्टा पंद्रह। कितना बच्चों? ग्यारह बट्टा पंद्रह। फिर बच्चों आठ बट्टा ग्यारह। इसके बाद बच्चों ग्यारह बट्टा ग्यारह, ठीक है। इसके बाद बच्चों आठ बट्टा दस और उसके बाद है बच्चों बारह बट्टे में उन्नीस। देखो बच्चों सभी भिन्नों के अंदर अंश छोटा है और हर क्या है बच्चों, बड़ा है। अगला है बच्चों विषम भिन्न। तो विषम भिन्न बच्चों कौन कौन सी जो बच गई जिसमें अंश बड़ा है और हर छोटा है। पहली है बच्चों नौ बट्टा सात। कितनी है बच्चों? नौ बट्टा सात। दूसरी है बच्चों पांच बट्टा तीन। नहीं बच्चों पांच बट्टा तीन। अगली बच्चों आठ बट्टा तीन।
फिर बच्चों सत्रह बट्टा बारह, सत्रह बट्टे में बारह। तो बच्चों इन भिन्नों में क्या है, भिन्न बच्चों इसमें अंश बड़ा है और हर कैसा है, छोटा है, तो वो कौन सी भिन्न हो जाएगी बच्चों, विषम भिन्न। आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित अनुचित भिन्न को, कौन सी भिन्न, अनुचित कह लो या विषम भिन्न, मतलब बच्चों अंश बड़ा है और हर छोटा है, को मिश्रित भिन्न के रूप में लिखना है। इसमें लिखना है बच्चों मिश्रित भिन्न के रूप में। देखो बच्चों जैसे सात बटा चार, तो बच्चों चार का भाग सात में कितनी बार जाता है, एक बार, शेषफल कितना बचता है, तीन, और बट्टे में बच्चों चार लिख देना है। मतलब कैसे बच्चों, देखो ये सात लिखा, सात में किसका भाग देना है, चार का, तो बच्चों चार एकम चार, ठीक है, पीछे कितना बचा, तीन। अब बच्चों इसको आप ऐसे लिखना है, एक आ जाएगा आगे, फिर बच्चों ये तीन अंश हो जाएगा और फिर बच्चों चार क्या हो जाएगा आपका, हर हो जाएगा, एक सही तीन बटा चार, ठीक है। इसी तरह बच्चों ग्यारह बटा दस, तो बच्चों दस का भाग ग्यारह में कितनी बार जाएगा, एक बार, शेषफल कितना बचेगा, एक, और बट्टे में बच्चों दस, तो एक सही एक बटा दस। अगला बच्चों पांच का भाग नौ में कितनी बार जाएगा बच्चों, एक बार, पीछे शेषफल कितना बचेगा बच्चों, चार, बट्टे में बच्चों पांच, तो एक सही चार बट्टा पांच। अगला बच्चों ग्यारह बट्टे अठारह बट्टे ग्यारह, बच्चों ग्यारह का भाग अठारह में एक बार, पीछे शेषफल कितना बचेगा, सात, बट्टे में बच्चों ग्यारह, तो एक सही सात बट्टा ग्यारह। अगला बच्चों पच्चीस बट्टा उन्नीस, उन्नीस का भाग पच्चीस में एक बार, शेषफल कितना बचेगा, छह, बट्टे में बच्चों उन्नीस, एक सही छह बट्टा उन्नीस। अगला बच्चों अठारह बट्टा सत्रह, सत्रह का भाग अठारह में एक बार, शेषफल कितना बचेगा, एक, बट्टे में बच्चों सत्रह, एक सही एक बट्टा सत्रह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित मिश्रित भिन्नों को अनुचित भिन्न के रूप में लिखना है। अगली बार हमारे पास मिश्रित भिन्न दी गई है और उसको विषम या अनुचित भिन्न के अंदर बदल के लिखना है। देखो बच्चों पहला प्रश्न, तो बच्चों सात सही चार बट्टा नौ, तो बच्चों क्या करना है आपको, सात और नौ का गुणा करना है, ठीक है, और साथ में जो अंश है उसको जोड़ना है। बच्चों देखो नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ और चार सड़सठ बटा नौ, ठीक है। अगला बच्चों दो छिंग बारह, बारह और एक बच्चों तेरह, देखो दो और छह का गुणा करना है तो दो छिंग बारह और शेषफल को जोड़ना है, ऊपर वाले अंश को जोड़ना है, तो दो छिंग बारह, बारह और एक तेरह, यानी बच्चों कितना हो जाएगा तेरह बट्टा दो। अगला बच्चों चार पंजे बीस, बीस और तीन बच्चों तेईस, तेईस बट्टा चार। अगला बच्चों दो का ग्यारह से ग्यारह दूनी बाईस, बाईस में एक जोड़ेंगे बच्चों कितना आ जाएगा तेईस बट्टे में दो। अगला बच्चों सत्तू अट्टू छप्पन, छप्पन और छह बच्चों, छप्पन के साथ छह जोड़ेंगे तो बासठ बट्टे में बच्चों सात।
अगला बच्चों नौ चिंग चौवन, चौवन के साथ चार जोड़ेंगे बच्चों अट्ठावन बटे में नौ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित भिन्नों को आरोही क्रम के अंदर लिखिए। देखो बच्चों सबके अंश अंश अलग अलग है और सबके हर समान है। बच्चों यहाँ पर क्या है, सबके जो हर है वो हर कैसे है बच्चों, हर समान है। तो हम किसको देखेंगे बच्चों, अंश को। ठीक है, जिसका अंश बड़ा होगा वो भिन्न क्या होगी बच्चों, बड़ी होगी। जिसका अंश ज्यादा होगा, जिसका अंश ज्यादा या बड़ा होगा वो भिन्न क्या होगी, वो भिन्न आपकी बड़ी होगी। ठीक है, तो देखो बच्चों हमें किसमें लिखना है, आरोही क्रम में। आरोही का मतलब क्या होता है बच्चों, छोटे से बड़े क्रम में, छोटे से बड़े की ओर हमें लिखना है। आरोही क्रम का मतलब क्या है, छोटे से बड़े की ओर। तो बच्चों सबसे छोटी कौन होगी, जिसका अंश सबसे छोटा है। तो सबसे अंश छोटा किसका है, एक बट्टा सात, तो सबसे छोटी हो जाएगी एक बट्टा सात। फिर बच्चों एक नंबर पे एक बट्टा सात, फिर बच्चों दो बट्टा सात, एक बट्टा सात से बड़ी दो बट्टा सात, दो बट्टा सात से बड़ी चार बट्टा सात, कितनी बच्चों, चार बट्टा सात, चार बटा सात से बड़ी बच्चों पांच बट्टा सात, और बच्चों सबसे बड़ी कौन सी होगी, छह बट्टा सात। ठीक है, आगे बच्चों सबके अंश समान है। अब की बार क्या है बच्चों, सबके अंश समान है। तो बच्चों जब अंश समान है तो बच्चों हम किसको देखेंगे, तो बच्चों हम हर को देखेंगे। तो जिसका हर छोटा होगा, ठीक है, जिसका हर छोटा होगा वो कैसी होगी, वो बड़ी भिन्न होगी। जिसका हर छोटा वो कैसी होगी, वो होगी आपकी बड़ी भिन्न। ठीक है, तो बच्चों देखो किसका हर सबसे छोटा है, तो बच्चों सबसे हर छोटा है एक बट्टा तीन यानी कि तीन, तो ये सबसे बड़ी है। तो बच्चों सबसे छोटी कौन होगी, जिसका हर सबसे बड़ा है। तो सबसे हर बड़ा क्या है, ग्यारह। तो बच्चों एक बट्टा ग्यारह ये सबसे छोटी। बच्चों इससे बड़ी एक बट्टा आठ, बच्चों इससे बड़ी एक बट्टा पांच, इससे बड़ी एक बट्टा चार, और बच्चों सबसे बड़ी है आपकी एक बट्टा तीन। ठीक है, तो आपको हमेशा ध्यान रखना है जब अंश समान हो तो को, किसको देखेंगे हम, हर को। जिसका हर छोटा होगा वो बड़ी भिन्न होगी, और जब हर समान हो तो बच्चों हम किसको देखेंगे, अंश को। जिसका अंश बड़ा होगा वो बड़ी भिन्न होगी। आगे बच्चों प्रश्न संख्या पांच, सत्य और असत्य कथनों को छांटिए। पहला, यदि दो भिन्नों में हर समान है तो हम किसको देखेंगे, अंश को। तो दोनों भिन्नों में छोटे अंश वाली भिन्न बड़ी होती है। बच्चों गलत है, जब हर समान हो तो जिसका अंश बड़ा है वो बड़ी होगी, तो ये कथन असत्य है। अगला बच्चों, यदि दो भिन्नों में अंश समान है तो जिस भिन्न का हर बड़ा होगा वो क्या होगी, छोटी भिन्न होगी। बिल्कुल सही बात है बच्चों, जब अंश समान हो तो हम किसको देखते हैं, हर को, और जिसका हर बड़ा होगा वो सबसे छोटी होगी, और जिसका हर सबसे छोटा होगा वो सबसे बड़ी होगी। ठीक है बच्चों, तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक 55 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।